चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रेस कर लीजी जिससे आने वाले वीडियो उसकी सूचना आपको सहस्ता से प्राप्त हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करते ही पूतवाली शाहपुरा का प्रशाशनिक भवन एवन नगर पाली का मिंडल का कार्याले दिखाई पड़ता है। चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। शाहपुरा की स्थापना 1629 एश्यू में हुई थी। शहर का नाम मुगल बासा शाजाना के नाम पर शाहपुरा रखा गया। शहर की ओर बढ़ते हुए तैसील एवन उपघंड अधिकारी कार्याले एवन पुलीस उपादीक्षक कार्याले नजर आते हैं। भीलवारा मार्क उत्तर पूर में बढ़ते हुए शहर के व्यस्त चौरहे बस स्टेंड चौरहे पर पहुंसता है। यह चौरहा शहर का व्यस्त चौरहा है। यहां शहर का राजगी ए उच्छ माध्यमिक विद्धाले का परसर यहां रामद्वारा मंद्र का परसर इस्थे थे रामद्वारा मंद्र परसर शहर में आस्था का मुख्य केंद्र है बसस्टेंट से उत्तर में त्रिमूर्ती चौरहा इस्थे थे यह चोरहा शेहर में व्यापारिक द्रश्टीकों से केंदर बिंदू है यहां शेहर का कुंड गेट भी इस्तित है शेहर का श्री राम सिनेमा घर का परसर भी त्रिमूर्थी चौक पर ही इस्तित है त्रिमूर्थी चौक से उत्तर में सदर बाजार प्रारंब होता है पोड़कर शहापुरा शहर में वर्तमान में लवक 33,000 की जनसंख्या निवास करती है यह जनसंख्या के दरश्टी कौन से नफसरजित शहापुरा जनपद में गुलापुरा के पश्चाथ दूसरा सबसे बड़ा शहर है शहापुरा देश की आजादी के पश्चाथ राजस्थान राज्जे में शमिलित हुआ एवन भीरवाड़ा जनपद का हिस्सा बना 17 मास 2023 को शहापुरा को भीरवाड़ा के अधिकारों से मुक्त कर स्वतंत जनपद घोशित कर दिया गया सड़क उदाइबान गेट से होते हुए पूर उत्तर में बढ़ते हुए शहर के वेस्थ चौरहे कलिंजरी गेट चौक पर पहुंसती है कलिंजरी गेट चौरहा शहर का सबसे वेस्थ चौरहा है यहां से दक्षन पस्चिम में सड़क भीलवाडा की और उत्तर पस्चिम में सड़क फूलिया गेट एवन केकडी रोड की और पश्चिम की और कलिंजरी गेट बालाजी छत्री की और एपर पूर्व की और का मार्ग जहाजपूर बूंदी कोटा आदी की और प्रस्थान कर जाता है शाहपुरा से कोटा की दूरी लभख 140 किलो मिटर की है कलिंजरी गेट से पश्चिम में प्रवेश करने वाली सड़क कलिंजरी गेट चौरहा को बालाजी की छत्री से जोड़ती है यह मार्ग शहर में कलिंजरी गेट मार्ग के रूप में ही जाना जाता है शेहर के कायम खानी महला कोठार महला अधीक शेतर इसी मार्ग से जड़े हुए है लफ़ पांसो मिटर दूरी तेकर यह सड़क बाला जी की छत्री चौरहा पर पहुंसती है बाला जी की छत्री चौरहा शेहर का केंदर बिंदू है बालाजी की छत्री से उत्तर में फूलिया गेट मार्ग एवन दक्षण में सदर बाजार इस्तित है बालाजी छत्री से उत्तर में ही नगर पालिका का पुराना कार्याले उपकारागार का परसर एवन एतिहासिक शहपुरा पैलेस का विशाल परसर इस्तित है बालाजी की छद्री से पश्चिम में शेहर के पश्चिमी छोर पर विशाल तालाब इस्ते थे यह तालाब पर सर शेहर में आकरशना का मुख्य केंदर बना रहता है बालाजे की छत्री से दक्षिन में प्रारम होने वाला सदर बाजार शेहर का व्यापारिक द्रश्टीकों से मुक्षे केंदर है सदर बाजार में दोनों और कतारबद व्यापारिक परतिष्ठान दिखाई पड़ते हैं इस मार्क को रामद्वारा मार्क के रूप में भी जाना जाता है नफसरजित जन्पत शाहपुरा के क्षेतर में भीलवारा जन्पत की साथ तैसिलों खुरडा, शाहपुरा, बनेडा, कोटडी, जहाजपुर, मांडलगर्ड, एवन बिजॉलिया को समिलित किया गया है गुलापुरा, शाहपुरा, जहाजपुर, एवन मांडलगर्ड, शाहपुरा, जन्पत के मुख्य नगरिये क्षेतर है सधर बाजार दक्षन की और बढ़ते हुए त्रिवेणी चौक कुंड गेट पर जोड़ जाता है बालाजी की छतरी से उत्तर में फुलिया गेट की और जाने वाली सड़क शहर के घनी अबादी वाले क्षेतरों से गुज़ती है शाहपुरा, राजस्थान, राज्जे के 200 विधान सभा निर्वाचन क्षेतरों में एक है यहां के स्थानिय निवासी, भील वाड़ा, लोगसभा निर्वाचन क्षेतर में मतदान करते हैं उत्तर में बढ़ते हुए सड़क शहर के फुलिया गेट चौरहा पर पहुंसती है यहां से दक्षनपूर में कलिंजरी गेट से आने वाली केकडी रोड उत्तर में गुलापुरा केकडी की और निकल जाती है शहर के उत्तर में गुलापुरा एवन केकडी से आने वाली सड़कें गुलापुरा तरहे से एक होकर दक्षण की और फुलिया गेट एवन मुख्य शहर की और प्रवेश करती है यह सड़क शहर में केकडी मार्ग के रूप में ही जानी जाती है दक्षन में बढ़ते हुए फुलिया गेट चौराहे से होते हुए यह मार्ग दक्षन पूर्व की और मुड़कर कलिंजरी गेट की और बढ़ जाता है सड़क के दोनों और घनी आबादी खशेत रिस्ते थै शाहपुरा जैसे एतिहासिक शहर में आना एवन इसे कैमरे में संजोना एक यादगार अनुभव रहा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें शाहपुरा शहर पर बना यहे वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने उन मित्रों एवन प्रिये जनों के साथ साजा करें जो शाहपुरा शहर अत्वा इसके आसपास के क्षेतर से जुड़े हुए हैं मुझ से सीधा जड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पर अकाउंट धरूव इंपार को फॉलो कर सकते हैं आप से मुराकात होगी अगले ऐसे ही किसी वीडियो में तब तक मैं धरूव वर्मा आप सभी से विदा लेता हूँ धन्यवाद